अगर आप जानना चाहते हैं कि जनवरी 2023 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज रहेंगी, क्या आप महसूस करेंगे, क्या आप लोगों के लिए गाइडेंस रहेगी जिसको फॉलो करके जनवरी मंथ की एनर्जीज़ को आप बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी देखते हैं कि जनवरी मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। चलिए Capricorns आप लोगों के लिए देखें कि जनवरी 2023 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली जनवरी मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं इंटेंसिटी एंड जस्टिस रिवर्स। और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या जनवरी स्टार्टिंग में बहुत एक इंटेंस इमोशंस, बहुत एक इंटेंस फीलिंग्स आप अपने Partner के लिए या फिर अपने Relationship के लिए महसूस कर रहे हैं और इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी आप एक बैलेंस अपनी एनर्जीज़ में नहीं रख पा रहे हैं। बहुत लॉजिकली आप चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, लेकिन फिर से मैं कहूँगी कि एक बैलेंस नहीं रख पा रहे हैं। इन द प्रोसेस हो सकता है कि आपको ऐसा लग रहा हो कि आपके साथ, आपके Partner के साथ या फिर इस Relationship के साथ चीज़ें फेयर नहीं हो रही हैं, किसी लेवल पे किसी तरीके का इनजस्टिस या फिर अनफेयर एनर्जीज रह रही हैं। ये सब Capricorns के लिए डिफर करेगा। कुछ Capricorns को ऐसा लग सकता है कि भाई आप ही अपने Partner को लेकर, इस Relationship को लेकर उतने फेयर नहीं हो रहे हैं, यानी कि आपकी तरफ से अनफेयर एनर्जीज रह रही हैं। कुछ Capricorns को हो सकता है लगे कि उनके Partner इतने फेयर नहीं रह रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस की वजह से आप एक अनफेयर एनर्जीज, एक इनजस्टिस किसी लेवल पे महसूस कर रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि मन ही मन एक ऑब्सेसिव, एक पॉजेसिव, एक बहुत इंटेंस इमोशंस, फीलिंग्स आप महसूस कर रहे हैं। और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी यहाँ पे मून का कार्ड कहता है कि बहुत एक कन्फ्यूजन आप महसूस कर सकते हैं, जहाँ पे आपको समझ में ही नहीं आ रहा कि इस सिचुएशन में आप क्या करें। क्लैरिटी लाना चाह रहे हैं, क्लैरिटी नहीं आ रही है, फियर है, इनसिक्योरिटीज़ हैं। और डीपर लेवल के लिए देखिए आप यूनिवर्स पे फेथ करके या जिस गॉड को मानते हैं उन पे फेथ करके आगे बढ़ना चाह रहे हैं, एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं, अपने Relationship को या फिर जो भी आप चाह रहे हैं उसको रियल लाइफ में मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं। लेकिन अगेन मैं कहूँगी आपको समझ में नहीं आ रहा कि आप कैसे चीज़ों को डील करें। एक फियर, एक कन्फ्यूजन, एक इनसिक्योरिटी रह रही है।
एंड एंड जनवरी के लिए the dream and four of cups reverse के कार्ड्स कहते हैं कि डीपर लेवल के लिए आप एक ख्वाब देख रहे हैं अपने Partner को लेकर, इस Relationship को लेकर। आप कहीं you know long term उनके साथ चाह रहे हैं या फिर एक टुगेदरनेस चाह रहे हैं, उनका साथ अपनी लाइफ में हमेशा के लिए चाह रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए अगेन देखिए एक बोर्डम सी एनर्जीज़ हैं, एक मोनोटनस सी एनर्जीज़ हैं, आप इमोशनली लो फील कर रहे हैं या फिर आप थोड़ा सा विड्रॉ भी करते हुए दिख रहे हैं, उतना एक्टिवली चीज़ों में अपने आप को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। मैं ये भी कह सकती हूँ कि आप सोच ज़्यादा रहे हैं, आप ख्वाब ज़्यादा देख रहे हैं, आप विजन ज़्यादा बना रहे हैं, लेकिन फिर से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। इनफैक्ट देखिए पूरे ही जनवरी मंथ में अगर मैं देखूं तो मिड जनवरी तक आप मन ही मन डीपर लेवल के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं, लेकिन उस तरीके से नहीं ले पा रहे हैं और कहीं एंड जनवरी के लिए तो आप डीपर लेवल के लिए भी विड्रॉ कर रहे हैं। कहीं फिर से मैं कहूँगी कि एक्शन इनिशिएटिव्स जो भी आप चाहते हैं उसी से रिलेटेड मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं Capricorns की आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए मिड जनवरी के लिए यहाँ पे seven of wands reverse and chariot reverse के कार्ड्स कहते हैं कि एक्शन इनिशिएटिव्स वो भी लेना चाह रहे हैं, आगे बढ़ना चाह रहे हैं, लेकिन नहीं ले पा रहे हैं। यहाँ पे सब Capricorns के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रह सकते हैं। कुछ Capricorns के Partner के लिए हो सकता है कि उतना करेज, उतना विल पावर, उतना डिटर्मिनेशन नहीं रख पा रहे हैं और छोटे-मोटे इश्यूज, छोटे-मोटे मसले, छोटी-मोटी अड़चने रह रही हैं जिनसे आप फाइट नहीं कर पा रहे हैं, जिनको आप you know अपने आप को ओवरकम करने दे रहे हैं। I don't know ये राइट सेंटेंस है या नहीं है। यहाँ पे मेरा कहने का मतलब ये है कि कहीं जो भी प्रॉब्लम्स हैं ना उनके ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं या फिर उनसे घबरा रहे हैं और उतना एसर्टिवली, उतना स्ट्रांगली अपने लिए इस Relationship के लिए स्टैंड नहीं ले पा रहे हैं, कहीं गिव अप करते हुए दिख रहे हैं, अपफ्रंट होके चीज़ों को नहीं फेस कर रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए moment to moment and turning in के कार्ड कहते हैं कि बहुत संभल संभल के आपके Partner चलना चाह रहे हैं या चल रहे हैं, किसी भी तरीके का रिस्क नहीं लेना चाह रहे हैं, सेफ होके आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और उनको ऐसे लग रहा है कि भाई हल्की सी भी कोई बात हुई और फिर वो चूक जाएंगे, फिर परेशानियां होंगी, फिर उनके लिए इश्यूज मसले होंगे। और इन्हीं चीज़ों को माइंड में रखते हुए फिर से मैं कहूँगी बहुत ही संभल संभल के चल रहे हैं, कदम फूक फूक के आगे बढ़ रहे हैं और कहीं मिड जनवरी के लिए लिटरली हो सकता है कि विड्रॉ कर रहे हैं। और देखिए सरफेस लेवल के लिए।
अगेन मैं कहूँगी या तो आपको ऐसे शो कर सकते हैं कि भाई वो एक्शन ले रहे हैं लेकिन यहाँ पे कार्ड्स कह रहे हैं कि ऐसा वो नहीं कर रहे हैं, या फिर देखिए कुछ Capricorns के Partner के लिए हो सकता है कि वो वाकई में एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं लेकिन नहीं ले पा रहे हैं। सबके लिए डिफरेंट रीजंस होंगे और कहीं डीपर लेवल के लिए जो भी चीज़ें उन्हें परेशान कर रही हैं, बॉदर कर रही हैं, उनसे वो विड्रॉ करना चाह रहे हैं। एंड देखिए एंड जनवरी के लिए awareness and four of wands reverse के कार्ड्स कहते हैं कि किसी चीज़ की रियलाइजेशन उनको रह रही है, किसी चीज़ का एहसास उनको रह रहा है। और ये भी सब Capricorns के Partner के लिए डिफ़र करेगा। कुछ Capricorns के Partner के लिए हो सकता है कि कोई गलती उनसे हुई, उसका एहसास उन्हें हो रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी सच को वो नहीं एक्सेप्ट कर रहे थे, उसके लिए एक एक्सेप्टेंस आ रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी सच को वो इग्नोर कर रहे थे, अवॉइड कर रहे थे। तो देखिए कुछ भी हो सकता है, ब्रॉडर लेवल के लिए एक अवेयरनेस, एक रियलाइजेशन किसी चीज़ को लेकर आती हुई दिख रही है। और यहाँ पे देखिए फोर ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आपके साथ डेफिनेटली टुगेदरनेस चाह रहे हैं, कंपेनियनशिप चाह रहे हैं, ज़्यादा मिलना चाह रहे हैं, इंटरैक्ट करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि वेकेशन पे आपके साथ जाना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है मैरिज एंगेजमेंट चाह रहे हैं, लेकिन इसी से रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले भी वो फेस कर रहे हैं। और कुछ Capricorns के Partner के लिए हो सकता है कि change of place, change of residence, change of location उनके लिए रह रहा है, जिससे रिलेटेड कुछ इश्यूज हैं या फिर जिसकी वजह से इस Relationship को उतना टाइम नहीं दे पा रहे हैं, टुगेदरनेस चाह रहे हैं लेकिन कहीं you know इसी से ही रिलेटेड, इसी की वजह से या अदरवाइज भी छोटे-मोटे इश्यूज रह रहे हैं। और अब देखते हैं Capricorns कि जनवरी मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जनवरी मंथ के लिए या मैं कहूँगी जनवरी स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं the outsider and page of swords. और ये कार्ड्स कहते हैं कि कुछ टाइम से या जनवरी स्टार्टिंग में हो सकता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक थोड़ा सा you know दूसरे जन को इग्नोर कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं, उतना अटेंशन, उतना लव केयर नहीं दे रहे हैं। कुछ Capricorn या उनके Partner के लिए लिटरली हो सकता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक दूसरे जन को ब्लॉक कर रहा है। और देखिए डीपर लेवल के लिए एक निगलेक्ट, एक अकेलापन महसूस कर सकते हैं, जिसकी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी एक इरिटेशन, एक फ्रस्ट्रेशन रह रही है। थोड़े से लॉजिकल हो रहे हैं, थोड़े से डिफेंसिव हो रहे हैं, ब्लंट कम्युनिकेशन रह सकता है, आर्ग्यूमेंट्स छोटी-छोटी सी चीज़ों पे रह सकते हैं। और हो सकता है आप सोचें कि भाई इतनी छोटी सी बात पे क्यों आर्ग्यूमेंट हुआ। और देखिए again blunt straight forward communication रह रहा है और आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की काफ़ी इमेच्योर एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं।
एंड देखिए मिड जनवरी के लिए king of swords and comparison के कार्ड अगेन देखिए माइंड से चीज़ों को डील करने की बात करते हैं, बहुत ही लॉजिकली you know चीज़ों को डील करने की बात करते हैं। और हो सकता है कि जो इमेच्योर एनर्जीज़ हैं वो कहीं you know ख़त्म हो रही हैं और मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं, लेकिन कम्युनिकेशन फिर भी स्ट्रेट फॉरवर्ड रह रहा है। कहीं जनवरी स्टार्टिंग में इमेच्योर कम्युनिकेशन रह रहा है या फिर ब्लंट इमेच्योर कम्युनिकेशन रह रहा है और मिड जनवरी में कहीं देखिए फिर से मैं कहूँगी स्ट्रेट फॉरवर्ड और ब्लंट कम्युनिकेशन है, लेकिन एक मैच्योरिटी के साथ बातचीत हो रही है। आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक कंट्रोलिंग हो सकते हैं, डोमिनेटिंग हो सकते हैं, अपने तरीके से चीज़ें करना चाह सकते हैं। अगेन आप दोनों में से किसी की एनर्जीज रह सकती हैं, लेकिन जो मेल फिगर हैं या फिर जिनकी मैस्कुलिन एनर्जीज़ हैं उनकी तरफ से ये कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग एनर्जी ज़्यादा रह रही हैं। एक कंपैरिजन चलता हुआ दिख रहा है। और देखिए Capricorns, मैंने हमेशा कहा है कि कंपैरिजन हमेशा ही गलत नहीं होता है। कभी-कभी ये कंपैरिजन हमें एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस लाने में मदद करता है और अगर ऐसा हो तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन इस कंपैरिजन की वजह से अगर इश्यूज, मसले रहें तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। एंड एंड जनवरी के लिए देखिए चीज़ें किसी लेवल पे बेटर हो रही हैं। यहाँ पे नाइन ऑफ कप्स का कार्ड प्यार मोहब्बत की बात करता है, कहीं you know eating drinking की बात करता है, एक दूसरे के लिए लव केयर रखने की बात करता है, जो कि इस Relationship में रह रहा है। लेकिन डीपर लेवल के लिए करेज का कार्ड कहता है कि इश्यूज, मसले फिर भी रह रहे हैं, लेकिन आप दोनों शायद you know वो करेज जुटा पा रहे हैं, वो हिम्मत जुटा पा रहे हैं कि जो भी चीज़ें हैं उनको फेस कर पाएंगे या कर रहे हैं। और कहीं देखिए आपका प्यार या आप दोनों के मन में जो एक दूसरे के लिए प्यार है उसी की तरफ से एक हिम्मत, एक करेज आता हुआ दिख रहा है, विल पावर डिटर्मिनेशन आती हुई दिख रही है और हो सकता है कि इसी वजह से चीज़ें भी बेटर हो रही हैं। तो देखिए जो भी रहे एंड जनवरी के लिए चीज़ें बेटर हो रही हैं और कहीं फिर से मैं कहूँगी लव केयर रह रहा है, ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग भी रहती हुई दिख रही है। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए जनवरी 2023 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।